आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Students, ये क्वेश्चन दे रखा हमारे सामने। If x if f x plus y is equal to f x into f y for all x and y belongs to R and f of 1 is equal to 2, then area enclosed by 3 mod x plus 2 mod y less than equal to 8, है ना। तो अब हम यहाँ क्या करेंगे, ये जो हमें रिलेशन दे रखा है f x plus y is equal to f x into f y, अब यहाँ हम वाई एक्स और वाई दोनों की वैल्यू वन डाल देंगे तो ये क्या हो जाएगा, f of two is equal to f of one into f of one, that is two square. अब हम यहाँ थ्री डाल देंगे, that is x की वैल्यू टू, वाई की वैल्यू वन, that is three, तो क्या हो जाएगा f of two to f of one, that is two पे पावर। तो ये हमें क्या मिलते जा रहा है, that is F पे power n is equal to two पे पावर एन। हमें यहाँ से एक रिलेशन मिल गया। अब हमें यहाँ पे एक ये रिलेशन दे रखा है कि ये रिलेशन क्या है, three mod x plus two mod y less than equal to eight. तो अब हमें यहाँ पे ये कुछ लाइन का इक्वेशन दिख रहा है, इस इसे हम एक, एक STRAIGHT LINE का इक्वेशन बना सकते हैं। अगर ये मॉड को हटाएँ तो हमारे पास कितने तरह के इक्वेशन बनेंगे, एक इक्वेशन यही बनेगा three x plus two y is equal to eight, है ना, एक three x minus two y is equal to eight, एक बनेगा minus three x plus two y is equal to eight, और एक बनेगा minus three x minus two y is equal to eight. तो हमें यहाँ से क्या मिल रहा है, ये चार इक्वेशन मिल रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसकी ग्राफ बनाने की कोशिश करके, क्योंकि इसके अंदर की इंक्लोज एरिया का हम का हमें एरिया निकालना है। तो पहले three x plus two y, तो ये ग्राफ क्या होगा, जो एक बार हम एक्स जीरो करें तो एक्स जब जीरो तो वाई बराबर फोर, और जब वाई जीरो करें तो एक्स बराबर एट बाई थ्री, कुछ ऐसे। तो यहाँ से कुछ लाइन ऐसे पास कर रहा है, ये ये फर्दर आगे चला जाएगा, है ना। ये लाइन कैसे पास कर रहा है, ये देखिए, ये x बराबर जीरो की तो माइनस फोर, ये फोर कॉमा जीरो है, ये eight by three comma zero, ये माइनस फोर, माइनस फोर आ रहा है। अब y को जीरो करें तो एट बाई थ्री, तो ये यहीं से पास करेगा सिर्फ माइनस फोर, फर्दर, तो ये माइनस फोर कॉमा ज़ीरो है ना। अब इस लाइन के बारे में करते हैं, तो ये लाइन क्या होगा, ये अगर y ज़ीरो करे तो माइनस एट बाई थ्री और x को ज़ीरो करे तो फोर है ना। तो ये सिमिलरली ये लाइन यहाँ से जाएगा सिर्फ माइनस एट बाई थ्री से, बाई थ्री कॉमा ज़ीरो से जाएगा ये। तो ये कुछ लाइन इस तरीके से जा रहा है, है ना। और ये लाइन दिख रहा है हमें, ये लाइन ऐसे जाएगा, तो ये लाइन कुछ इस तरीके से जुड़ जाएगा, है ना। तो ये हमें इसका एरिया निकालना है। तो हमें ये क्या दिख रहा है, इस चारों क्वाड्रेंट में जो एरिया ये बराबर है, तो हम एक इस एक क्वाड्रेंट का निकालेंगे, उसको फोर से इंटू कर देंगे। तो इस क्वाड्रेंट का एरिया क्या होगा, इस ये एक ट्रायंगल है, तो half into four into eight by three that is two, है ना, सिक्सटीन बाई थ्री। अब इसको हम फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये मान लीजिए ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, तो ये क्या हो जाएगा, area of A B C D क्या है, sixty four by three, four से इंटू कर दिए, है ना। तो अब अगर हम इसको इस फंक्शन के रूप में लिखें तो टू पे पावर कितना हो रहा है, ये टू पे power six upon three, that is f of six upon three, यही हो रहा है। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन है, ये ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।